दोस्तो आज का हमारा टॉपिक है कुकिंग। आज की वीडियो में बात करेंगे कुकिंग रिलेटेड इंग्लिश वाइट्स के बारे में। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। चीलना जब आप सबजी के चिलके चीलते हो इस इंग्लिश वाइटना जब आप कुछ फेटते हो जैसे अंडे को फेटते हो या बेसन को फेटते हो तो इस इंग्लिश वाइटना जब आप कुछ फेटते हो जैसे अंडे को फेटते हो या बेसन को फेटते हो तो इस इंग्लि जब आप चाय चानते हो, तो वहाँ पे आप बोलेगे, strain, strain, next है, जमाना, जैसे बर्फ को जमाना, इसे English नो बोलते है, set, set, next है, उबालना, जब आप कुछ उबालते हो, जैसे दूद को उबालना, या पानी को उबालना, इसे English नो बोलते है, boil, boil, उफनना जब आप दूद को लाश्ट तक उबाल लेते हो और उसका उबाल ऊपर आने लगता है this English न बोलते हैं बॉइल ओबर बॉइल ओबर काटना जैसे सबजीयों को काटना इस इंग्लेशा बलते हैं चॉप चौप नेक्स्ट है बीनना जैसे दाल को बीनना चामल को बीनना जब आप कुछ बीनते हो तो वहाँ पर आप बोलोगे पिक पिक नेक्स्ट है भीगोना जैसे चामल को भीगोना जैसे छोले को भीगोना जब आप कुछ भीगोते हो वहाँ पर आप बोलोगे सोग जसचोफ नेक्ष्ट है धकना जैसे भगोने पर ढककन को डकना भी सिंग्लिस्ट है बलते कवर सजाना जब आप काने को डिशेस में सजाते हो पुर भी भीredit cambi गिसना चाय में अध्रग को डालने से पहले उसे किसना पड़ता है लकुत ग्रेट ग्रेट नेक्ष्ट है भूनना जब आप आग पर कुछ भूनते हो जैसे चिकन को भूनना तो इस इंगलिशन बोलते हैं रोष्ट रोष्ट नेक्ष्ट है मतना जैसे दूद, मलाई या दही को मतना तो इस इंगलिशन बोलते हैं चर्ण चर्ण नेक्स्ट शेखना, सेखना को इंग्लेशे वोलते हैं, बेक, बेक नेक्स्ट फूतना जैसे मसालो को फूतना, सिंग्लेशोंती हैं, टायम्ट, टायम्ट नेक्स्ट है डूबोना जैसे दूद में या चाय में बिस्केट को डूबोना सिंगलिशन बलते है डिप डिप नेक्स्ट है बेलना जैसे रोटी को बेलना सिंगलिशन बलते है रोल आउट रोल आउट नेख्ष्ट गुतना या मढना यसे आठीवो मढना या गुतना सिंग लीशन बोलते नीड नेख्ष्ट पलटना पलटना पुलिशन बोलते फ्लिप फ्लिप next है मिलाना मिलाना को इंगलीश ये गलते है mix mix next है पीसना जब आप मसालों को पीसते हो इस इंगलीश को बक्राइन्ड Next है घोलना या घुलना जैसे दूद में पाउडर को बक्राइन या किसी भी चीज को जब बक्राइन्ड ग्राइन्ड डिजॉल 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 रेक्ष्ट है छेडकना जब किसी चीज को छेडकते हैं और छोटी-छोटी बूंदे बन जाती है जैसे इंगलेश हो बलते हैं स्प्रिंकल तो दोस्तों आज के लिए इतना ही वीडियो यूस्फफल रही हो तो वीडियो को लाइक कर दीजगा औ कि हमारे चैनल पर आपको हर रोज ऐसे ही नए नए टॉपिक से रिलेटिड वीडियोस मिलती रहते हैं तो मिलते हैं नेक्ट वीडियो